एक वैग्यानिक जिन्होंने त्रियामी चित्रों के जरिये समझाया कि किस तरह राइबोजोम अलग रसायनों के साथ प्रतिक्रिया करते हैं भारतिय मूल के वैग्यानिक वैंका ड्रमन रामकृष्णन उन तीन वैग्यानिकों में शामिल हैं जिन्हें रसायन शास्त्र नोबेल पुरुसकार के साथ नवाजा गया रामकृष्ण के साथ अमेरिका के तॉमस A. स्टेटिच और इस्टराइल की अड़ाई योनत को भी संयुक्त रूप से केमेस्ट्री में 2009 में नोबेल मिला। उन्हें नुएर्स ओनर्स लिस्ट 2012 में नाइठोड की उपाधी के लिए चुना गया। तमिलनाडू के चिदंबरम में जन्मे रामकृष्ण ने बरोडा विश्विध्याले, ओईयो विश्विध्याले, सैन डियेगो स्थित कैलिफोर्निया विश्विध्याले में अपनी पढ़ाई पूरी की थी। साल 2010 में उन्हें पद्म विबूशन सम्मान दिया गया। वेंकड रमण रामकृष्ण ने 1977 में करीब 95 शोधबत्र प्रकाशित किये। हिस्टोन और क्रोमाटिन की संरचना कार्री के लिए भी जाना जाता है। वर्तमान में वें इंग्लैंड के केम्ब्रेज विश्विध्याले में Medical Research Council के Molecular Biology Laboratory में जीव वैज्ञानिक के रूप में काम कर रहे हैं। अमेरिका के राश्ट्र विज्ञान Academy के सदस्य होने के साथ साथ Cambridge में स्थित Trinity College और Royal Society के सदस्य भी है। उनके द्वारा किये गए कार्रियों से भारत का नाम विश्व में रौशन हुआ जिसके लिए हमें वेंका ड्रमन रामकृष्णन पर कर्व है। प्र दूनर ड्रमन बामकृष्णन वेंका ठचन में52 करेको तानाी कब रामकृष्णन वें каких अवे, भी हैных किष्णन पर दिएց